प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी उत्रा खंड में चुनाव का विगुल बजा रहे हैं लेकिन अखाड़ा में हमारा फोकस दिल्ली पर होगा इस वक्ती बड़ी खबर दिल्ली सही आ रही है जहां सियासी हलचल तेज हो गई है अर्विंद केजरिवाल के घर पर आमात्मी पार्टी के विधायक और मंत्री पहुँच रहे हैं ये सभी विधायक अर्विंद केजरिवाल की पत्मी सुनीता केजरिवाल से मिलने के लिए पहुँचे हैं केजरिवाल 15 अपरेल तक जेल में हैं ऐसे में विधायकों का सुनीता केजरिवाल से मिलना सियासी अटकलों को हवा दे रहा है ये मीटिंग क्यों हो रही है क्योंकि जब इंडी गटबंदन के त्वारा शक्ती प्रदर्शन की कोशिश हुई थी या विरोध प्रदर्शन E.D. और अर्विन केजरिवाल के एरेस्ट पर हुई थी कि तब भी उसकी अगवाई सुनीता केजरिवाल नहीं की थी क्या अटकले इस बात की तेज हो रही है क्या सुनीता केजरिवाल दिल्ली का अगली मुख्यमंत्री के रूप में सामने निकल कर आएंगी बड़ा प्रशन उठ रहा है क्यूं ऐसा इडी ने कहा कल कोट में कि अर्विंद केजरिवाल ने सौरभ भरद्वाज और आतिशी का नाम लिया है और कहा है कि विजे नायर उनको रिपोर्ट करता था जावेद मसूरी इस वक्त अर्विंद केजरिवाल के घर के बाहर से लाइव इस वक्त जुड़ रहे है सबसे बड़ा प्रशन यही है कि ये विधायक वहाँ सपोर्ट प्रदर्शन के लिए आए है कि जब तक केजरिवाल जेल में है तब तक सुनीता केजरिवाल जी दिल्ली सरकार को चलाएंगी मुख्यमंतरी अर्विंद केजरिवाल के आवास के बाहर की सीधे तस्वीर आपको दिखाएं यहाँ पर वो लोग खड़े हैं जिनके हाथ में अभी पर्चे हैं जो टैली कर रहे हैं कि कौन विधायक यहाँ पर पहुँच चुका है कौन अभी नहीं पहुचा है लगातार यहाँ पर विधायकों का पहुचना शुरू है यह बैठा कुस्वक्त हो रही है जब आतिशी ने यह आरोप लगाए कि उनको दबाव देकर बीजेपी जॉइन करने का ओफर दिया गया कल भी हमने देखा विधान सभा में एक विधायक ने इसी तरह का आरोप लगाया था कि उसको 25 करोड का लालच देकर बीजेपी जॉइन करने की बात कही गई जो आप अटकलों की बात कह रहे हैं वो तो कयासबाजी है लेकिन अभी आमादी पार्टी का स्टैंड यही है कि अरविंद केजरिवाल ही मुख्य मंतरी रहेंगे वो जेल से सरकार चलाएंगे लेकिन सियासत है सियासत में कहानी और खेल कभी भी पलट सकता है फिलाल जो विधायक है उनका पहुचना शुरू है और जो बड़ी बात य अधिकारिक तोर पर ये तो इंतिजार करना होगा लेकिन जरूर इस सियासी घटना करम दिल्ली में बहुत तेजी से रिकल कर सामनी आ रहा है जी बहुत सारी अटकले हैं बहुत सारे प्रशन उठ रहे हैं क्या सुनीता केजरिवाल आग को दिल्ली का अगला मुख्यमंत्री कि चुना जाएगा क्या ये लालू का बिहार मॉडल है जहां रापडी देवी उनके पक्स में आई थी उनकी जगा आई थी तो क्या वही मॉडल यहां दिल्ली में हमें देखने को मिलेगा विकरान्त इस वक्त हमारे साथ लाइफ जुड रहे हैं दिपक बिश लाइफ जु उनके लिए जानना बहुत जरूरी है पहला ये कि अर्विंद केजरिवाल ही दिल्ली के मुख्यमंत्री रहेंगे ये आम आदमी पार्टी ने फैसला ले लिया है और आज की बैठक जो हो रही है विधायकों के साथ उसमें भी अर्विंद केजरिवाल के प्रती प्रती बदता दोराई जाएगी सुनीता केजरिवाल क्योंकि अब वही जेल में जाकरके उनसे मुलाकात कर रही है और उनके पीए विभाव जा रहे है तो सुनीता केजरिवाल के सामने मिलकर विधायक अपनी प्रती बदता जताएंगे और दूसरी बड़ी बात ये पार्टी ने स्टै क आए कि इस मामले में सिफा अर्विंद केजरिवाल नहीं देंगे तो उनको कि कहना है कि सुनीता केजरिवाल को मुक्यों बंस्री बनाना या किसी और को मुक्यों बनाना इसका सवाल ही नहीं उठता और दूसरी बात आनन जो अर्विन केज़िवाल ने कल जो बयान दिया था जिसमें आतिशी और सोरभ भारदवाज का नाम लिया उस मामले में आमादमी पार्टी का ये कहना है कि विजे नायर जो इस मामले में एडी ने ग्रफतार किया था और इस समय दिल्ली के तिहार जेल म अपना बयान दिया था तो उसने भी अपने बयान में यही बात कही थी कि वह आतिशी और सोरभ को रिपोर्ट करता था और अर्विन केज़िवाल ने वही बात दो रही है तो उसमें कुछ नया नहीं है अब असल खेल क्या है वह समझने बहुत जरूरी है कि अर्विन तो कर ही सकती है एडी और इस समय चुनाव सामने अगर सेकंड लाइन ओफ लीडरशिप पर खत्रा आया तो बहुत बड़ी दिक्कत आम आदमी पार्टी के लिए हो जाएगी प्रशार में दिक्कत होगी फैसले लेने में दिक्कत होगी यह तमाम चीज़े तो अब दो ही व संभावना है क्योंकि दिल्ली के उपराज्यपाल कह चुके हैं कि जेल से सरकार नहीं चलने देंगे हाई कोट यह कह चुका है कि हाला कि समयधानिक तोर पर कोई रोक नहीं है लेकिन क्योंकि यह नियाई खसक शेप का मामला नहीं है यह कारेपालिका का फैसला है और अगर राज्यपाल को उपराज्यपाल को कुछ लगता है तो वो फैसला लेंगे राश्वतिक अपनी रिपोर्ट भेजेंगे तो आप इन दोनों विकल्प के अलावा कोई और विकल्प दिखाई नहीं है कि अर्विन केजरिवाल अगर मनीश सिसोडिया और सत्यांतर जैन से इस् जेल से सरकार चलाएंगे लेकिन जेल मैन्यूल के मुताबिक केजरिवाल का जेल से सरकार चलाना बहुत मुश्किल है और कहीं न कहीं LG थाप ने भी इस वार संकेत कर दिये हैं दे दिये हैं कि जेल से सरकार नहीं चल पाएगी 21 मार्च को केजरिवाल की गिरफतारी के बाद से ही दिल्ली की आमादनी पार्टी लगतार दावा कर रही है कि अर्विन केजरिवाल सीमपत से स्तीफा नहीं देंगे और वो जेल से ही सरकार चलाएंगे ऐसे में खबर यहां तक आई कि इडी की कस्टडी से अर्विन केजरिवाल ने कई आदेश दिये दिल्ली सरकार की तरफ से दावा किया गया कि केजरिवाल ने इडी की कस्टडी में रहते हुए आदेश के कई लेटर साइन भी किये हालाकि बात में ED की तरफ से इस तरह के किसी भी आदेश और लेटर पर साइन की बात से इंकार कर दिया अब केजरिवाल न्याय की रासत में तिहार जेग पहुँच गए हैं दिल्ली आपकारी घोचाले मामले में गिरफतारी के बात तिहार की बैरक नंबर दो में केजरिवाल एक रात गुजार चुके हैं और दिल्ली सरकार अभी भी अड़ी हुई है कि अर्विन केजरिवाल जेल से ही सरकार चलाएंगे लेकिन आम आदनी पार्टी की जेल से सरकार चलाने की जित पूरी होना बेहत मुश्किल लग रहा है दरसल दिल्ली से समंदित फाईल सीम के जरीये ही जाती है जेल से ये मुम्किन नहीं मंत्री मंडल के सभी फैसलों की जानकारी उप्राजिपाल को CM के जर्ये ही भेजी जाती है ऐसी सरकारी फाइल जो CM के देखने के बाद ही आके बढ़ती है जेल से ये मुम्किन नहीं जेल में CM केवल न्याइक जरूत के कागसों पर हस्ताक्षर कर सकते हैं सरकारी पाई के साथ ये मुम्किन नहीं सीम अपने मंत्री मंडल के सयोगियों से मुलाकात नहीं कर सकते क्योंकि उनकी मुलाकातियों के नाम में वो शामिल नहीं है ऐसे में सरकारी आदेश कैसे पारिद कर सकते कैबिनेट के पैसले लेना, आधिकारिक दस्तवेस पर हस्ताक्षर करना, जेल से ये मुम्किन नहीं रोजमर्रा के प्रशासने कामकाज का संचालत, लगभग ना मुम्किन हालंकि दिल्ली हाई कोट जेल से सरकार जलाने पर रोग की याचिका को ये कहतर खारिच कर चुका है कि ये कारिपालिका का बिशा है, लिहाजा इस पर पैसला, उबराजिपाल, राश्टपती या फिर केंडर सरकार को लेना है इसमें न्याइक तखल का कोई स्कोप नहीं है, केजरिवाल देश की इतिहास में पहले ऐसे मुख्यमंत्री है, जिलेट पाध पर रहते होए गिरफतार किया गया है और पहले गिरफतारी और उसके बाद न्याइक खिरासप ने भेज़े जाने के बावजूद, अर्विन केजरिवाल ने सियंपत से सीफा नहीं दिया है दीपक बिश्ट, विक्रांत और जावेद मंशूरी इस वक्त हमारे साथ लाइब है, क्या जेल से सरकार चल सकती है कर सरकार चला सकते हैं होते हैं फाइलों में, वो अंदर तक कैसे पहुचेंगी, क्योंकि जेल मैनुवल इस चीज़ों की जाज़त नहीं देता और यह कह रहे थी कि दिल्ली की जो तियार जेल है, वहाँ से सरकार चलाई जाएगी अब देखे हैं यही हुआ कि किस तरह से सरकार चलाईगी, क्या यहाँ पर जुवानी यहाँ पर सरकार थोड़ी चलाई जानी है देखें लेकिन यह सारा पॉजिशन जो है विक्रांट, अर्विन केजरिवाल के जो पूर्व में जो उनके स्टेटमेंट्स हैं जो उनके वक्तवे हैं अन्य नेताओं के खलाफ उसके तो बिल्कूल विपरी थी जाते हैं मनीश सिसोडिया क्यों अपना कारेभार नहीं संबाल सकते थे तियार जेल से, सतेंद्र जेन क्यों अपना कारेभार नहीं संबाल सकते थे तियार जेल से, उनके उनसे क्यों का गया इस्तीफा दे दो दूसरी बात जब पुछली बार जब इससे पहले अर्विन केजरिवाल दूसरे नेताओं पर आरोप लगाते थे तो आरोप पर ही वो रिस्तिफा मांग लेते थे अब जब खुद पर आप पड़ी है तो कहना है कि मैं जेल से सरकार चलाओंगा विकरांद देखिया आनद इस मामले में जो सवाल उठ रहे हैं वो नैतिकता के सवाल है और निशित तोर पर आहम आदमी पार्टी और मुख्यमंत्री अर्विन केजरिवाल को इन सवालों का सामना करना पड़ेगा अर्विन केजरिवाल कोई समाने राज्यूतिक पार्टी के नेता नहीं है वो आंदोलन से निकली पार्टी के नेता है और आंदोलन भी ऐसा जो जनता के बीछ से चुरू हुआ जनता के बीच में जनता के समर्सन से उन्होंना अंदोलन खड़ा गया और उस समय सबसे अलग होने का दावा किया गया था लेकिन अब परिस्तिया ऐसी बन गई है जो हम देख रहे हैं कि मुख्यमंत्री जेल में है और उनकी पार्टी ये कह रही है कि हम जेल से ही सरकार चलाएंगे नैतिक सवाल जरूर उठते हैं और नैतिकता के सवालों के जवाब कोई भी व्यक्तिकत तोर पर ही दे सकता है या पार्टी दे सकती है तो पार्टी के लिए बड़ी मुश्किल हो जाएगी क्योंकि वो पार्टी के एक मात्र सर्वानने नेता है उन्ही के बूते ये पार्टी एक जूट है उन्ही के साथ एक जूट है और अगर अर्विंद केजरिवाल ने इस सीफा दिया तो बहुत बड़ी दिक्कत है पार् देखिए तो यानि बात फिर पावर की आ गई कि सत्ता किसके हाथ में रहेगी हमें सत्ता का मोह नहीं हम जनता की सेवा के लिए सामने आए हैं ऐसा खुद अर्विन केजरिवाल ने पहले कहा है मैं किसी का मुझे किसी चीज का लोब नहीं है मैं तो कल ये कुर्सी चोड़ तो उन्होंने कहा पहले अपने आपको निर्टूर सिद्ध करो, फिर वापस पद पर आओ, खुद क्या इसे फॉलो करना है अर्विन केजरिवाल, ये प्रशन उठ रहे हैं, वहीं आपकी तरफ से ये है कि वो आपके नेशनल कन्वीनर है, हमारे नेता है, हम उनको अभी भी स पढ़ी और फिर सोने के लिए चले गए, लेकिन पूरी रात उन्हें ठीक से नींद नहीं आई, हाला कि उन्हें गद्दा, तकिया और कंबल दिया गया, लेकिन वे रात में परिशान दिखें। जेल में केजरिवाल की पहली रात बेचैनी भरी रही, वो परिशान से रहे, सोमवा शाम जब वो तेहार जेल पहुँचे तो उनके लिए पहले से ही बैरक तयार कर लिया गया था जेल नमबर दो के बैरक में केजरिवाल को रखा गया, बैरक की लंबाई 14 फीट, चोड़ाई 8 फीट, केजरिवाल की बैरक में एक टीवी लगा है, सीमेंट का उंचा चबूतरा बना हुआ है, बैरक के बाहर चार सुरक्षा करमी हमेशा तयार रहेंगे, बैरक में CCTV लगा ह अर्विंद केजरिवाल को डाइबिटीज की शकायत है, ऐसे में उसी के मताबे के स्पेशल डाइट और खाने की सुविदा दी जाती रहेंगी, 15 अप्रेल तक अर्विंद केजरिवाल तेहार जेल में ही रहेंगे, हाला कि पहली रात वो सही से सो नहीं सके, रात में बेचै और सुबक कुछ समय के लिए बैरक के बाहर रह सकते हैं, लेकिन बाद में उन्हें बैरक में लोटना पड़ सकता है, केजरिवाल अपनी बैरक में टीवी देख सकते हैं, और जेल नियमों के मताबेक उन्हें अपने परिबार के लोगों से मिलने की इजाज़त भी दी गई आज़ी है के राइट स्किन के पास है और क्या इस पे भी कोई एक समय सीमा है देखे आनन जेन नंबर दो में वो सेल में रखे गए है जहां पर 14 भाई आठ का वो सेल है जहां पर अर्विन केजिवाल को रखा गए है रात जो है उनकी कहे सकते हैं को कि पहली रात है और जब भी कोई ऐसी जगह पर आता है एक कूठी समय वो एरिया होता बहुत चोटा एरिया होता जहां पर रखा जाता तो वहां पर मेचेने भी होती है नीद भी नहीं आती काफी परिचाह खोती है कोई कि वहें पर सोना खाना और रहना होता है वहीं साथ ही सुबह से उनकी जो दुन चरीजा है सुबरोंने वहें पर चाइपी है और योगा किया है अपने सेल की सफाई की है हला कि आज सुबह नाष्टा जो है तिहाल जेल का ही उन्हों ने किया है जो हलका-फुलका होता है लेकिन लंच दो पर साड़े बाराँ बज़ तक उनके पास घर का नहीं आया था जिससे यह उम्मीद जिताई जारे की तिहाल नहीं खाना पड़ सकता है और किस तरह से वहाँ पर जो आपने बतारा है कि जो दूसरे लोग है को कि एक नमबर से लेकर साथ नमबर तक आमादी पार्टी के जो वरिष्ट मंतरी यो रहे ते पूर में वो यहाँ पर बंद है लेकिन उनकी मुलाकात आपसवा होना बिलकुल मुश्किल है को कि ये सभी है और इसलिए इन सब की मुलाकात कहीं सभी संभव अभी तक नहीं है को कि जेल मैनुवल ये कहता है कि किसी की भी आपसव मुलाकात इन जेलों के जो लोग है आरूपी है चाहे ट्रायल प्रिजर हैं वो सब यहाँ पर एक सुरुसर से नहीं मिल सकते हैं तो आज यहाँ दे लिख रही हैं शराब घोटाले वाले केस में एडी को एहम तस्तावेज हाथ लगे हैं जिसके बाद आतिशी एडी के रेडार पर आ गई है एडी को आतिशी पर गोवा चुनाव के लिए रिश्वत लेने का एक सो चालिस करोड जंता वो पाई पाई का हिसाब मांग रही है सबसे पहला सवाल जो अरविंद केजरिवाल और जो भरष्टाचारी आपके नेता हैं उनसे पूछना चाहेंगे यह जो न्याले जाते हैं अरविंद केजरिवाल और अब आप गिनिएगा अरविंद केजरिवाल जी सबसे पहले दिल्ली उचनाले गए और उन्होंने कहा नौ समंज एडी के आए हैं उस पे रोग लगाई जाए और मेरी गिरिफ्तारी ना हो पहली चोट दिल्ली उचनाले ने कहा प्रतम दरश्टया फाइलो का अवलोकन करने के बाद यह सपश्ट है कि शराब गोटाले का अगर आरोपी कोई है तो वो आप हैं और उनको राहत नहीं मिली उसके बाद इडी कोट गए उन्होंने कहा इडी को मेरी हिरासत ना दी जाए इडी कोट ने कहा नहीं इडी जाज करेगी आपको मुश्किल सवालों का जवाब देना पड़ेगा उसके बाद वो पुने दिल्ली उचनैले गए कि ये जो आदेश हुआ है इस पे रोग लगाई जाए दिल्ली उचनैले ने रोग नहीं लगाई फिर वो इडी कोट गए इडी कोट ने उनकी हिरासत को आगे बढ़ा दिया और हमने देखा कि पुना पंदरा एपरेल तक उनको जुडिशिल कस्टिड़ी में दे दिया गया ये हुई 5 चोटे इसके साथ मनीच से सोडिया मनीच सोडिया 14 महीने से جेल में है इडी कोट ने बेल नहीं दी डेली हाइ कोट ने बेल नहीं दी सुप्रीम कोट ने बेल नहीं दी रिव्यू पेटिशन फाइल किया बेल नहीं मिली चार और चोट लगी पाँच और चार नो नो बार नयाले से मूँ की खानी पड़ी संजे सिंग इडी कोट कोई रहात नहीं उसके बाद दिल्ली उच नयाले कोई रहात नहीं ग्यारा तो क्या आज ये सवाल नहीं पूछे जाएंगे ये जो सारी बहस है ये प्रेस वारताओं में ही होती है लेकिन नयाले के अंदर जो आपकी दलीले हैं ये खोकली है और देश सम्विदान से चलता है लोकतंत्र में मर्यादा होती है नयाले फैसला करता है कि किसको बेल मिलेगी किसको नहीं इस पे आपका कोई प्रवक्ता कोई जवाब नहीं देता है दूसरी बड़ी बात क्या ये सत्य नहीं है कि मनीश सोडिया की गिरिफतारी हुई आपने उनसे स्तीफा लिया आपने सतिंदर जैन से भाजपा नहीं दबाब बनाया जनता की आवाज बन गए आपने स्तीफा लिया आज ये दोरे मापदंड क्यों है अरविंद केज रिवाल जी आप स्वयम आज आरोपी हैं जेल की सलाकों के पीछे है तो आप स्तीफा नहीं देंगे लेकिन मनीज से सोडिया और सतिंदर जैन से आपने स्तीफा ले लिया और आपने अच्छ देफिनिटली से अच्छ अच्छ देफिनिटली देजर्व बेटर सी एम बी broadcast देफिनिटली जेफिनि देफिनीm अच्छ देफिनिम् झाल झाल